यात्रीगन कृपया ध्यान दे अपनी सीट की पेटी बांध ले क्यूंकि मुंबई से जामनगर जाने वाली फ्लाइट अब लंदन की तरफ डाइवर्ट हो गई है हेलो फ्रेंज दिस इस मी कारगे और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत कुछ समझे की नहीं समझे तो आपको बता दे कि इस बाल लंदन में लगेगा ठुमका होगा रंगारं कारेक्टरम दिखेगा गुजराती रंग वो भी वॉलीवूट की हसीनाओं के संग ना ना हम किसी एवोर्ट फंक्शन की बात नहीं कर रहें बलकि बात कर रहे हैं अनंत अंबानी और राधी का मर्चन की शादी की जो इस बार होने वाली है कहां चलिए बताते हैं आपको जिस घड़ी का था सबको इंतजार वो घड़ी आ गई अनंत अंबानी और राधी का मर्चन की शादी की डेट तो नहीं पर डेस्टिनेशन जरूर तैह हो गई है इस बार गुजरात में नहीं बलकि साथ समंदर पार सजेगी महफिल वो भी लंदन में फिर से मुंबई से उ स्टेट विल बी होस्टिंग वन ओफ दियर फंक्शन यह एक ऐसी प्रॉपरटी है जो इंगलेंड के बिस्टल में मौजूद है और 108 हेक्टर में फैली हुई है 1581 में यह रानी एलिजाबेट प्रथम का घर हुआ करता था और 1908 तक यह उनका घर रहा इसके बाद इसको क्ल गाना कंट्री क्लब है आपको बता दें तमाम हॉलिवुड की फिल्में जैसे की जेम्स बॉन्ड फिल्म गोल्स फिगर टुमोरो नेवर डाइस को इस प्रॉपर्टी पर फिल्म आया गया था अरे भई अमबानी के घर की शादी है वो चाहे तो इसे शादी के लिए पूरा जाम नगर में प्री वैडिंग फंक्शन मुंबई में बैशलर पार्टी शादी लंदन में और संगीत संगीत के लिए अभुधा भी चुना गया है रेगिस्तान की चलचलाती गर्मी में रेगिस्तानी ऊटों के बीच एक आलिशान महल में एरबिक थीम के साथ होगा अनंत राधिका का संगीत और कॉप्टिल के लिए भी एक खास डेस्टिनेशन चुने गई है अरबिक थुड़ा जादा हो गया यह तो मैंने अपने मन से ही कह दिया वल अबुधावी में यही बैस्ट है इसलिए लगा शायद इसी का तड़का लगेगा मेरे कहने का मतलब यह है क मामला तगड़ा है पूरी दुनिया में घूम घूम कर शादी के फंक्शन्स कर रहे हैं दोनों शादी के लिए तो लंदन का स्टोक पार्क बुक कर ले गया है लेकिन संगीत की देस्टिनेशन रिवील नहीं की गई है जाहिर है यहां भी बॉलिवुट के सितारे तड़का लगाने पहुचेंगे ही अब मोडी जी चाहे जितना भी चीक चीक कर बोल ले कि विदेश छोड़ो भारत में ही कर लो शादी उन्होंने तो वेडिन इंदिया का नारा भी दे दिया खास करके देश के धन्ना सेठों को मैं कहना चाहता हूं अमीर लोगों को कहना चाहता हूं मिलियोनर बिलियोनर से कहना चाहता हूं हमारी हां माना जाता है कहा जाता है जो शादी होती है न वो जोड़े इश्वर बनाता है इश्वर ताय करता है जोड़ा मैं समझ नहीं पा रहा हूँ जोड़े जब इश्वर बना रहा है तो जोड़ा अपने जीवन की यात्रा उस इश्वर के चनणों में आने के बजाएं विदेश में जाकर कि क्यों करता है अब बताईए इतने बड़े उद्योग पती के बारे में क्या कहेंगे वो भी तो बाहर ही कर रहे हैं बेटे की शादी माना प्री वेडिंग गुजरात में किया लेकिन शादी भी ऐसी ही जगा करते तो भारत का और भी नाम होता सुनने में आया है कि शादी के लिए लोगों को इन्वाइट्स भी भेजे जा चुके है अरे भाई वो मुकेश अमबानी है दुनिया की किसी भी कोने में जाकर शादी करने की हैसियत रखते हैं फिलाल आप मैंसे किसी को इन्वाइट आए तो हमें जरूर बताइए आज के लिए फिलाल इतना ही बागी ख़बरों के लिए आप देखते रहें श्रेश्ट भारत श्रेश्ट भारत पर ख़बरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट भारत